दोस्तों, अगर आपको जो है किसी भी तरह का स्टाम्प बनाना है, किसी भी तरह का आपको जो है affidavit बनाना है, या आपको रूम एग्रीमेंट से रिलेटेड है, या आपको जो है किसी भी काम के लिए अपना स्टाम्प यहाँ पर बनाना है, किसी भी तरह का आपको डिक्लेरेशन देना है, उसका आपको affidavit बनाना है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप जो है घर बैठे ही अपना स्टाम्प बना सकते हैं, उसका completely step by step process क्या है। दोस्तों, ये है वो ई स्टाम्प जिसको कि मैंने यहाँ पर Print किया है। सो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टाम्प अप्लाई करने से उसको Print करने तक का कंप्लीटली प्रोसेस आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक, और हाँ, चैनल पे नए हो तो इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको डिजिटल इंडिया से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है इस वाली वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक आपको जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप जो है क्लिक करके इस वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है ऑनलाइन पेमेंट, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको जो है इस तरह का एक पॉपअप दिखाई देगा। आपको यहाँ पर इसको ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है यूजर आईडी पासवर्ड डालने के लिए कहा जाएगा, लेकिन हमारे पास तो यूजर आईडी पासवर्ड है ही नहीं, तो आपको क्या करना होगा, रजिस्टर्ड नाउ वाले बटन पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर जो है यूजर रजिस्ट्रेशन का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपको अपना एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एक यूजर आईडी इंटर कर देना है, जो कि एकदम यूनिक होना चाहिए। यहाँ पर आप जो है अपना एक पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर आप जो है अपना पासवर्ड कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एक सिक्योरिटी क्वेश्चन को सिलेक्ट कर लेना है। कोई सा भी एक क्वेश्चन आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, उस क्वेश्चन का आप यहाँ पर आंसर करेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन आंसर इसलिए होता है ताकि अगर आप कभी अपना पासवर्ड भूल जाओ तो इस क्वेश्चन आंसर के माध्यम से आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सको। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है यूजर टाइप में सिलेक्ट कर लेना है इंडिविजुअल, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना फर्स्ट नेम एंटर कर देना है। यहाँ पर आप अपना लास्ट नेम एंटर कर देंगे। जेंडर आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ आप जो है इस कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पर एंटर करेंगे। पेन नंबर आप जो है अपना यहाँ पर एंटर कर देंगे। ऑक्यूपेशन आपका क्या है तो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे, ठीक है ना। मोबाइल नंबर आप जो है अपना यहाँ पर एंटर कर देंगे और आपका जो एड्रेस है वो आप एड्रेस यहाँ पर फिल कर देंगे। सिटी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। एरिया का पोस्टल पिन कोड आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका जो भी स्टेट है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं सभी स्टेट में सर्विस लाइव है, आप अपना स्टेट सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना एक ईमेल आईडी इंटर कर देना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बैंकिंग डिटेल का भी एक ऑप्शन आ जाता है। जिस बैंक अकाउंट से आपका जो है स्टाम्प के लिए पेमेंट काटा जाएगा वो अगर आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। अदरवाइज आप जो है क्यूआर कोड के माध्यम से भी अपना पेमेंट कर सकते हैं। आपको क्या इस वाले कैप्चा को इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे, टर्म को एक्सेप्ट करेंगे एंड सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप सेव करते हैं तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जो मोबाइल नंबर आपने प्रोवाइड किया है। तो ओटीपी आपको यहाँ इस बॉक्स में फिल कर देना है। उसके बाद आप वेरीफाई ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
तो जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कंग्रेचुलेशन का मैसेज शो होगा, आपका अकाउंट लॉगिन कर दिया गया है। अब आपको जो है आपका अकाउंट वेरीफाई करना होगा, तो उसके लिए आपको लॉगिन टू हेयर वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन टू हेयर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आएगा। आपको जो है आपका ईमेल आईडी जो भी आपने प्रोवाइड किया है उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपके ईमेल पर आपको इस तरह का एक मेल भेजा जाएगा जिसमें कि आप देख सकते हैं congratulation your successfully registered online payment system, ठीक है ना। यहाँ पर आपके अकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए एक एक्टिवेट लिंक भेजा जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपका जो अकाउंट है उसको एक्टिवेट कर दिया जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं। अब जो है आप इस वाले पेज पर जाकर अपना लॉगिन कर सकते हैं। अब आपको जो है यहाँ पर अपना यूजर आईडी एंटर करना है। यहाँ पर जो पासवर्ड आपने बनाया है पासवर्ड डालना है, टर्म को एग्री करना है, इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल करना है एंड साइन इन वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके सामने जो है आपका स्टाम्प का पोर्टल लॉगिन कर दिया जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपको जो है किसी भी तरह का स्टाम्प बनाना है, किसी भी तरह का एफिडेविट बनाना है, तो आप यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। अगर आपने जितने भी सारे स्टाम्प बनाए हैं आपको अपना ट्रांजेक्शन देखना है तो आप व्यू ट्रांजेक्शन वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर दिख जाएगा कि कितने स्टाम्प आपने बनाए हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर दो स्टाम्प पहले ही बनाए हैं तो दो स्टाम्प की डिटेल हमको यहाँ पर शो हो रही है। तीसरा वाला स्टाम्प मैं आप लोगों के सामने अभी यहाँ पर लाइव बनाकर आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, पे स्टाम्प वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे स्टाम्प वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको सिलेक्ट स्टेट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप जो है अपना स्टेट सिलेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे ही आप यहाँ पर अपना स्टेट सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे कि आप अगर अपने स्टाम्प की होम डिलीवरी चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना होम एड्रेस लिख देंगे, जिससे कि आपका जो स्टाम्प है आपके होम एड्रेस पर बाय पोस्ट आपको डिलीवर कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अब मान लीजिए अगर आपको जो है होम एड्रेस पर डिलीवरी नहीं लेना है, अगर आप जो है खुद से प्रिंटिंग कर सकते हैं, अगर आपके पास प्रिंटिंग की व्यवस्था है तो आप यहाँ पर जो है सेल्फ Print वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर सेल्फ Print वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है प्रिंटर इंस्टॉलेशन का एक सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। किस तरह से इंस्टॉल करना है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। अब दोस्तों अगर आपका जो नियरेस्ट स्टॉक होल्डिंग का ब्रांच अगर आपके आसपास में है तो आप वहां से भी इसको कलेक्ट कर सकते हैं, ये ऑप्शन भी आपके पास में मिलता है। हम ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे सेल्फ प्रिंटिंग का, क्योंकि हम जो है खुद से ही Print करना चाहते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने Print कंट्रोलर प्रोग्राम को इंस्टॉल करना पड़ेगा आपके पीसी या लैपटॉप में। तो आपको सिंपली क्लिक here वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक here वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक विंडो ओपन हो जाएगा। आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पर एंटर कर देना है और यहाँ पर आपको क्लिक here का एक बटन दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आप देख रहे हैं हमारा यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर है Print कंट्रोलर का वो यहाँ पर डाउनलोड होने लगा है। तो चलिए हम इसको डाउनलोड हो जाने देते हैं, फिर किस तरह से इंस्टॉल करना है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा दूंगा। अभी दोस्तों अगर आप जो है नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है दो ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं, पांच नंबर और छह नंबर पर, जिसमें कि आप अपने जो ब्राउजर है इसमें आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपका जो Print कंट्रोलर है इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है, आपका जो Print कंट्रोलर है सक्सेसफुल काम करेगा या नहीं करेगा, उसका यहाँ पर Print टेस्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए हमारी फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है, हम जो है डाउनलोड फोल्डर को कर लेते हैं यहाँ से ओपन। जैसे ही आप डाउनलोड फोल्डर को यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आपको यहाँ पर Print कंट्रोल का एक फोल्डर मिल जाएगा जो कि यहाँ पर अभी जिप फाइल में है। तो आपको यहाँ पर करना है राइट क्लिक, राइट क्लिक करने के बाद आपको करना है एक्सट्रैक्ट ऑल। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट ऑल वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको जो है एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो अब आपके सामने यहाँ पर एक अनदर फोल्डर ओपन हो जाएगा जो कि Print कंट्रोल के ही नाम से रहेगा, लेकिन ये वाला फोल्डर आप जो है इसको ईजिली ओपन कर सकते हैं जिसमें कि आपका सॉफ्टवेयर आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर आपका फोल्डर ओपन हो जाने के बाद आपको Print कंट्रोल का सॉफ्टवेयर मिल जाता है। आप यहाँ पर करेंगे राइट क्लिक, राइट क्लिक करने के बाद आपको कर देना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है ना। तो जैसे ही आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो Print कंट्रोलर है आपके सिस्टम में इंस्टॉल होने लगेगा। दोस्तों आपके पास में कोई सा भी प्रिंटर हो ये इसको ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा सेटअप यहाँ पर आ चुका है। आपको सिंपली करना है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक। नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपको लाइसेंस एग्रीमेंट को करना है एक्सेप्ट और कर देना है नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक। अब आपको फिर से नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करके इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो Print कंट्रोलर सॉफ्टवेयर है आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसे कि देख रहे हैं आपके सामने इस तरह का प्रोसेस होगा। आपको थोड़ा सा एक से दो मिनट का टाइम यहाँ पर लग सकता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। अभी यहाँ पर हमारा जो Print कंट्रोलर है सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुका है। आपको यहाँ पर कर देना है फिनिश, ठीक है ना। अब आपको यहाँ पर आपके Print कंट्रोल को चेक करना है कि आपका जो प्रोग्राम है सही से इंस्टॉल हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर आपको जो लिंक दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर देख रहे हैं, आपको इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, आपको ओके कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है दो वेबसाइट देखने के लिए मिलती है। तो, तो सबसे पहले आपको जो है इस वाली ऊपर वाली वेबसाइट को यहाँ से करना है कॉपी, ठीक है ना। तो चलिए हम इसको कर लेते हैं यहाँ से सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद आपको जो है करना है कंट्रोल सी। जैसे आप कंट्रोल सी करेंगे तो आपका यहाँ से हो जाएगा कॉपी। अब आपको जो है अनदर टेप में इसको कर देना है कंट्रोल वी। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इंटर वाले बटन को प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हैं पीसीपी इज रनिंग, मतलब आपका जो Print कंट्रोलर सॉफ्टवेयर था वो आपके सिस्टम में रनिंग है, ठीक है ना। अब आपको सेकंड वाली वेबसाइट जो मिलेगी उस पर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे कि आप यहाँ पर नीचे की तरफ देख रहे हैं तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को भी आपको कर लेना है कॉपी। जैसे कि ये एक Print टेस्ट पेज होता है, इसको आपको यहाँ से कर लेना है कंट्रोल सी। आप अगर डायरेक्ट इसको कॉपी करेंगे तो नहीं होगा, आपको कंट्रोल सी प्लस कर देना है। तो जैसे आप कंट्रोल सी करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा और यहाँ पर आपको कर देना है कंट्रोल वी। उसके बाद इंटर प्रेस करेंगे, आपका यहाँ पर टेस्ट पेज आपको बता दिया जाएगा, Print टेस्ट पेज जो है। तो यहाँ पर आपके सिस्टम में जितने भी सारे प्रिंटर लगे हैं वो सारे प्रिंटर आ जाएंगे। हमारे दोनों प्रिंटर यहाँ पर आ चुके हैं, कोई सा भी प्रिंटर आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। तो हमारा प्रिंटर यहाँ पर आ चुका है, आपने सिलेक्ट कर लिया कि आपको किस Print पर अपना Print देना है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको जो है इस वाले पेज पर दोबारा से आ जाना होगा। अब यहाँ पर आप जो है अपना स्टाम्प टाइप कर सकते हैं। दोस्तों स्टाम्प से पहले आपको जो है Print की कंप्लीट सेटिंग करनी होगी, क्योंकि Print जैसे ही आपका यहाँ पर पेमेंट कटेगा तो डायरेक्ट स्टाम्प Print होगा। यहाँ पर आपको जो है किसी भी तरह का दोबारा से Print करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है स्टाम्प ड्यूटी। तो जैसे कि आप यहाँ पर जनरल एग्रीमेंट बनाना चाहते हैं तो आप जनरल एग्रीमेंट को सिलेक्ट करेंगे। किसी तरह का अगर आप affidavit बनाना चाहते हैं तो आप affidavit सिलेक्ट करेंगे। किसी तरह का अगर आप बॉन्ड बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। किसी भी तरह का अगर आप डिक्लेरेशन देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। और मान लीजिए अगर इनमें से अगर आपको कोई भी स्टाम्प नहीं चाहिए, अगर आपको कोई नए तरह का स्टाम्प बनाना तो आप अदर वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप अदर्स वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारे स्टाम्प आ जाएंगे, जिसमें कि डाइवर्स स्टाम्प होता है, सेल एग्रीमेंट होता है, तो वो काफ़ी सारे स्टाम्प आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम सिंपली कर लेते हैं affidavit को सिलेक्ट। मैं आपको बताने के लिए affidavit यहाँ पर बना रहा हूँ। affidavit सेलेक्ट करेंगे, प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी कंप्लीट डिटेल आ जाएगी परचेसिंग की, ठीक है ना। आर्टिकल डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आ जाएगा कि आप जो है affidavit बना रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर आपको लिख देना है कि आपको जो है किस पर्पज से स्टाम्प बनाना है, मतलब किस प्रॉपर्टी के लिए आप स्टाम्प बना रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको किसी भी काम के लिए स्टाम्प बनाना है, वो काम आप यहाँ पर लिख देंगे। तीस कैरेक्टर से दो सौ कैरेक्टर के बीच में आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको रुपए सेलेक्ट कर लेना है, कितने रुपए का आपको स्टाम्प बनाना है। जैसे कि आपको यहाँ पर सौ रुपए का स्टाम्प बनाना है, जैसे कि आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपए का स्टाम्प बनाना है, आप सेलेक्ट कर लीजिए। सपोज हम यहाँ पर दस रुपए सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमको दस रुपए का स्टाम्प चाहिए। यहाँ पर आपको जो है फर्स्ट पार्टी में अपना खुद का नाम लिख देना है, ठीक है ना, और सेकंड पार्टी में जिसके नाम से आप स्टाम्प बनाना चाहते हैं उसका नाम आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद आपको जो है नीचे की तरफ आ जाना है। अब आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है स्टाम्प ड्यूटी बाय। ये जो है स्टाम्प किसके द्वारा खरीदा जा रहा है उसका नाम लिखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आप जो है जेंडर सिलेक्शन करेंगे कि जो खरीद रहा है उसका जेंडर क्या है, स्टाम्प ड्यूटी अमाउंट क्या है, तो यहाँ पर आप जो है स्टाम्प ड्यूटी अमाउंट लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है पेमेंट स्टाम्प ड्यूटी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप जो है किस तरह से पेमेंट यहाँ पर करना चाहते हैं, यूपीआई के माध्यम से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग के माध्यम से करना चाहते हैं, सारे ऑप्शन आपके पास यहाँ पर है। किसी भी माध्यम से आप जो है अपना पेमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट मोड यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर जैसे ही आपने यूपीआई को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप देख सकते हैं आप यहाँ पर नेट बैंकिंग या यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं। तो जैसे ही आपने यहाँ पर यूपीआई पर सिलेक्ट किया तो यहाँ पर आपको जो इसके चार्जेस बता दिए जाएंगे कि कितने कितने पर आपको जो है कितना पेमेंट लगेगा। यूपीआई पर जो है किसी भी तरह का कोई पेमेंट एक्स्ट्रा नहीं लगता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब आपको यहाँ पर कर देना है सेव, तो आपसे पूछा जाएगा are you want to submit show, आपको ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। आपका रेफरेंस नंबर यहाँ पर आपको शो कर दिया जाएगा, टर्म को एग्री करना है, प्रोसीड टू पेमेंट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड टू पेमेंट वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपको जो है रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट सेक्शन में। जैसे कि आप देख सकते हैं आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा, इस तरह का आपके सामने इंटरफेस पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक चीज देखने के लिए मिलेगी कि आपको जो है पेमेंट किस मोड से करना है, कार्ड से करना है, यूपीआई से करना है, नेट बैंकिंग से करना है। हम यूपीआई को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आप जो है अपना यूपीआई नंबर डालेंगे या तो आप जो है क्यूआर कोड यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो आपको जो है क्यूआर कोड से शो कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पे जाएगा, आपको कंटिन्यू एंड पे वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू एंड पे वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं आपके पास में कोई सा भी एप्लीकेशन है, फोन पे, गूगल पे, आप जो है इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ से अपना पेमेंट सेंड कर देते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ऑटोमेटिकली प्रोसेस होता है। जैसे ही आपका पेमेंट जाएगा यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेमेंट सेक्शन आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने आपका कंप्लीट स्टाम्प यहाँ पर आ जाएगा। इस तरह का स्टाम्प आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। आपको जो है Print ई स्टाम्प सर्टिफिकेट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको जो है are you want to submit के लिए ऑप्शन आएगा, आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर ओके कर देते हैं तो आपको जो है आपका प्रिंटर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। प्रिंटर सेलेक्ट करने के बाद आप जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं आपका जो भी प्रिंटर आप सेलेक्ट करेंगे एंड Print वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो प्रिंटिंग है यहाँ पर प्रोसेस में है, इस तरह का आपको प्रोसेस दिखाई देगा। एंड यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा जो प्रिंटिंग है यहाँ पर प्रिंटिंग हो रहा है इस प्रिंटर से। अभी जैसे ही स्टाम्प बाहर निकलेगा तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि किस तरह से स्टाम्प यहाँ पर बाहर निकलने वाला है।
तो दोस्तों ये हमारा स्टाम्प Print होकर हमारे पास आ चुका है। इस तरह से आप भी जो है अपना स्टाम्प बना सकते हैं और इसको जो है इस तरह से Print कर सकते हैं। Completely step by step process मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में किसी भी तरह का कोई सवाल है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।